दोस्तों, panchayati raj की इस भर्ती में तीन पोस्ट सबसे अच्छा है जिसके लिए सबसे ज्यादा आवेदन होगा, और सबसे अच्छा पोस्ट का Syllabus क्या होगा, कैसे आप तैयारी करेंगे, ये भी चीज हम बताएंगे। आप ऐसा सोच रहे हैं कि वैकेंसी में लेट होगा तो बिल्कुल गलती कर रहे हैं, इसलिए क्योंकि बिहार है, कभी भी नोटिस दे सकता है कि वैकेंसी आ गया, ठीक है। तो इसलिए हम बार बार वीडियो देख। नमस्कार दोस्तों, Anand Study Online चैनल में आप लोग का फिर से एक बार स्वागत है। तो आज के इस video में आपको हम panchayati raj यानी कि बिहार में निकलने वाली जबरदस्त वैकेंसी, जिसके लिए मैक्सिमम लोग बिहार से तो अप्लाई करेंगे ही, और आपको पता होना चाहिए कि अदर स्टेट यानी यूपी वाले भी अप्लाई करेंगे, झारखंड वाले भी, छत्तीसगढ़ उड़ीसा वाले भी इसको अप्लाई करने वाले हैं। Bihar panchayati raj की जो वैकेंसी निकलने वाली है, और इस वैकेंसी के बारे में आपको बार बार हम इसलिए बता रहे हैं क्योंकि बहुत सारे लोग को जानकारी देना मेरा काम है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए ये वैकेंसी का भी रिकॉर्ड टूटेगा फॉर्म भराने का। आप लोग अंदाज लगा सकते हैं, आप लोग अनुमान लगा सकते हैं कि कितना फॉर्म इसमें गिरेगा। तो नीचे जरूर कमेंट करके बताइए कि इस वैकेंसी में अगर सीट होगा 15,610 जो कि बिहार में निकलेगा और अलग अलग पोस्ट के लिए निकलेगा, अस्थाई भर्ती भी निकलने वाला है और अस्थाई भर्ती यानी परमानेंट जॉब भी होगा और एक अस्थाई भी होगा जिसमें आपको संविदा के तौर पे नौकरी मिलेगा, लेकिन नौकरी तो मिलेगा, पैसा तो मिलेगा, Salary तो सबका कुछ ना कुछ होगा। तो आप अंदाजा लगा करके बताइए कि कितना फॉर्म इसमें गिरना चाहिए। बिहार का यह फॉर्म होगा और बेरोजगारी को खत्म करने के लिए बिहार सरकार के द्वारा चुनाव से पहले यह घोषणा किया जाएगा कि हम इतना बेरोजगारी पंचायत सचिव यानी कि आप देखेंगे Bihar panchayati raj के द्वारा वैकेंसी निकाल करके खत्म कर पाए। तो लड़के लोग भी इसको आवेदन कर सकते हैं, जितने भी युवा 18 प्लस हो चुके हैं आवेदन कर सकते हैं, और लड़की लोग भी इसको आवेदन कर सकती है जो भी 18 प्लस हो चुकी है। आइए एज वगैरह सब कुछ डिस्कस करते हैं। सबसे मेन होगा इसमें Syllabus कि आप लोग किस Syllabus पर तैयारी करें ताकि इसका बेहतरीन पोस्ट जो है वो आपके पास पहुंच पाए, ठीक है। चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बताते हैं कि बिहार में जो panchayati raj भर्ती निकलने वाली है इसका जो होगा 15,610 पोस्ट होगा, जिसमें से कुछ अस्थायी होगा और कुछ अस्थायी होगा, ठीक है। इसका अप्लाई डेट कब से शुरू होने वाला है इस पर तो चर्चा करेंगे ही। सबसे पहले बात कर ले आपका जनरल का जो एज होगा 18 से लेकर 37। यही तो खास बात है जो बिहार में निकलने वाली किसी भी वैकेंसी को और खास बनाती है, क्योंकि इसमें एज जो है बहुत ज्यादा दिया जाता है। 18 से लेकर के 37 तक के जितने भी युवा हैं वो इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर पाएंगे अगर वो जनरल है तब। अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है तो 18 37 जनरल और ईडब्ल्यूएस का दोनों का सेम, लेकिन ओबीसी कैटेगरी बीसी ईबीसी है तो आप लोग को तीन साल का छूट मिलता है मिलता है। 18 से लेकर के 40 तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, और एससी एसटी अगर आप हैं तो आप 18 से लेकर के 42। और आप टेंशन मत लीजिए, तैयारी कैसे करना है, कहां करना है, क्लास क्या करना है, वो भी चीज आपको हम बताने वाले हैं। तो ये हो गया उम्र का बात। और एज जो काउंट होगा आपका वो 1 अगस्त 2024 से रखा जा रहा है, 1 अगस्त 2024। और बार बार इसका अपडेट आपको हम इसलिए भी कर रहे हैं क्योंकि इसके आयोग में यानी कि bihar panchayati raj की तरफ से प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जा रहा है, बार बार सूचना लिया जा रहा है कि कहां पे कैसे कितना सीट खाली है और किस प्रकार से एग्जाम को लिया जाएगा। आपको पता होना चाहिए वर्तमान में अभी Bihar police constable, Bihar police सिपाही का एग्जाम चल रहा है। ये एग्जाम के एंड होते ही बिहार में और भी जगह मतलब परीक्षा केंद्र खाली हो जाएगा, तो और एग्जाम जो बचा हुआ है बिहार सिविल कोर्ट का हो गया आपका, और भी एग्जाम बचा हुआ है बिहार बीएसएससी ट्वेल्थ लेवल जो निकला था उसका एग्जाम बचा हुआ है, तो वो सबको कनेक्ट करवाने के बाद सबसे पहला नजर bihar panchayati raj की भर्ती पर होगा और इसी में आप लोग को सिलेक्शन लेना ही है। लाइक शेयर सब्सक्राइब, सिलेक्शन के बहुत करीब आप पहुंचेंगे अगर आप हमसे जुड़े रहेंगे तो। चलिए आगे बढ़ते हैं। अस्थायी नौकरी कहने का मतलब क्या होता है? अस्थायी कहने का मतलब कि गवर्नमेंट जॉब मिलेगा आपको। गवर्नमेंट जॉब यानी कि सरकारी नौकरी जो आप सुनते हैं वो आपको मिलेगा कितने पद पे, तो आपको बता दें कि तैंतालीस सौ इक्यावन पद जो निकलेगा वो अस्थायी नौकरी को लेकर के निकलेगा। और एक बात और पता चल रहा है जो आपको बताना चाहते हैं कि ये सीट बढ़ सकता है और ज्यादा, मतलब पंद्रह हजार छह सौ दस से भी ये बढ़ सकता है, यानी कि अस्थायी नौकरी का सीट बढ़ने का ज्यादा संभावना है, अस्थायी का नहीं बढ़ेगा। जो तैंतालीस सौ इक्यावन सीट है इसको कुछ और बढ़ा करके निकालने का यहाँ पे काम चल रहा है। लेकिन देखिए वैकेंसी का जो नोटिफिकेशन आता है ऑफिशियल तो आपको तो हम बताएंगे ही, आप सिर्फ हमसे जुड़े रहिएगा तो सब कुछ आपको पता चलेगा। यानी कि जो नीचे सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उस बटन पे क्लिक करिए, क्लिक करके सब्सक्राइब करिए, लाइक भी करिए और कुछ लोगों में शेयर कर दीजिएगा तो आपका काम हल्का हो जाएगा, यानी कि मैक्सिमम लोग इसे जुड़ पाएंगे। Salary कितना होगा इसका, तो लगभग पैंतीस हजार पर मंथ का Salary आपको, मतलब bihar panchayati raj के तो देखिए ये आपका एक ग्रुप हो गया, bihar panchayati raj भर्ती ये ग्रुप हो गया। इसके तहत निकलने वाली जो बहाली होगा उसका अलग अलग पोस्ट होगा। अब पूछेंगे आप कौन कौन सा पोस्ट होगा, तो अस्थायी नौकरी जो होगा, परमानेंट जॉब जो होगा, उसके लिए आपके स्क्रीन पे लग करके आ रहा होगा ये सभी जॉब पार्टिकुलर रूप से आप देख सकते हैं कि कितने पोस्ट पर कौन सा आपके लिए जॉब है। यहां पे आपको टाइपिंग और नॉन टाइपिंग दोनों प्रकार का, जिसमें भी लिपिक लिखा हुआ होगा वो आपका टाइपिंग का हो जाएगा पोस्ट, और जिसमें जैसे पंचायत सचिव का जो पोस्ट है वो नॉन टाइपिंग का पोस्ट है और मैक्सिमम पोस्ट है, इसीलिए उसको हम बेस्ट कैटेगरी में रखे हैं कि पंचायत सचिव, लेखापाल और कार्यालय परिचारी, ये तीन ऐसा भर्ती होगा, ये तीन ऐसा पोस्ट होगा जिसमें मैक्सिमम लोग अप्लाई करेंगे और इसमें नौकरी लेने का चाहत उनका ज्यादा होगा। ठीक है, टाइपिंग करने वाले लोग कुछ कम होते हैं, टाइपिंग कम लोग कर पाते हैं, इसलिए टाइपिंग कैटेगरी को कम लोग चुनेंगे, लेकिन जिसमें भी नॉन टाइपिंग होगा वो तो मैक्सिमम चुना जाएगा और मैक्सिमम लोग उसमें अप्लाई करने वाले हैं, ये तो आपको भी पता होगा। बात करते हैं आपका यहाँ पे ग्यारह हजार दो सौ उनसठ, ग्यारह हजार दो सौ उनसठ पोस्ट होगा लगभग प्राइवेट जॉब, यानी कि अस्थाई। अस्थाई से आप लोग को लगता होगा कि अस्थाई मतलब कि इसमें कभी भी निकाल दिया जा सकता है, बात आपका भी कहना ठीक है, लेकिन ये नौकरी है, ठीक है, और ये सरकार के तरफ से निकाला जा रहा है, सरकारी ना होते हुए भी ये लगभग अर्ध सरकारी इसको माना जाता है, यानी कि समझिए कि आपको जल्दी निकाला नहीं जाएगा, ठीक है, कुछ बड़ा ही आप कांड कर देंगे तभी आपको बाहर किया जाएगा, और अगर बड़ा कांड कर देते हैं तो वो सरकारी नौकरी से भी निकाल दिया जाता है, इसलिए टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है। दोनों के Syllabus में अंतर तो जरूर होगा, हम बताएंगे अभी अस्थायी नौकरी का Syllabus क्या होगा, बाकी का Syllabus आपको हम नोटिफिकेशन आने के बाद पूरे क्लियर ढंग से बताने वाले हैं। Salary यहाँ पे बीस हजार आपको दिया जाएगा अस्थायी वाले में, मतलब कि जो आपका यहाँ पे अस्थायी नहीं होगा, जैसे कि गवर्नमेंट जॉब नहीं होगा, उसका Salary बीस हजार होगा, ठीक है। टाइपिंग एंड नॉन टाइपिंग जो पोस्ट होगा उसमें आप देखेंगे कि आप जिस भी मतलब टाइपिंग अगर आप हिंदी किए हुए, इंग्लिश किए हुए हैं, जितना भी आपका स्पीड है, अगर टाइपिंग वाला भरते हैं तो कंपटीशन आसान हो जाता है। क्यों होता है? गैदरिंग कहाँ पे होता है? जहां पे कम क्वालिफिकेशन मांगा जाता है, ठीक है। तो आप ये सोचें कि नॉन टाइपिंग का भी पोस्ट निकला है तो मेरे लिए तो सही है, लेकिन टाइपिंग वाले ज्यादा सिक्योर हो जाते हैं क्योंकि वहां पे कंपटीशन कम है, कम लोग अप्लाई किए हैं और वो लोग का होने का चांस ज्यादा हो जाता है। ये भी समझते हैं आप, ये चीज भी होता है। तो टाइपिंग वाले अधिकतर आप देखेंगे नौकरी ले ही लेते हैं इसी कारण से, क्योंकि सब लोग सोचता है कि हम टाइपिंग नहीं किए तो क्या हो गया, मेरे लिए तो पोस्ट है ही, लेकिन टाइपिंग वाले को भी फायदा होता है। ऐसे ही टाइपिंग सब नहीं सीखता, टाइपिंग करने में भी समय लगता है, छह महीना साल भर का समय लग जाता है। हिंदी टाइपिंग करेंगे तो और ज्यादा। तो बेस्ट पोस्ट आपको बताया पंचायत सचिव, लेखपाल और कार्यालय परिचारी, जिसमें से आप देखेंगे जो पंचायत सचिव का पोस्ट है ये आपका नौ, सरकारी नौकरी है। लेखापाल वाला जो हो जाएगा ये आपका अस्थायी नौकरी हो जाएगा। कार्यालय परिचारी भी आपका नौकरी हो जाएगा जो कि सरकारी नौकरी हो जाएगा। और आपको बताया कि अस्थायी नौकरी का जो पोस्ट है आपके स्क्रीन पर तो लगा होगा, ये सभी पोस्ट को आप लोग देख लिए। अब देखिए आपके स्क्रीन पर लग रहा होगा अस्थायी नौकरी का। अस्थायी यानी कि जितने भी अस्थायी पोस्ट निकलेंगे वो आपके सामने कुछ इस प्रकार से हैं, ये सभी में निकलेंगे और ये सभी को मिलाकर के आप देखेंगे यहाँ पे ये ग्यारह हजार दो सौ उनसठ पद निकलेगा जो कि आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। जिसमें भी आपका मन है आप उसको अप्लाई कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा आप लोग को, ठीक है। मैक्सिमम जो पोस्ट होगा बढ़िया वो आपको हम बताएं पंचायत सचिव का कितना पैंतीस सौ पच्चीस सीट निकलेगा, इसमें पैंतीस सौ पच्चीस मैक्सिमम होता है, ठीक है, उतना निकलेगा। और अच्छा पोस्ट भी ट्वेल्थ लेवल पर निकलेगा। और इसका Syllabus क्या होगा अभी हम बताते हैं। लेखापाल IT सहायक का सात हजार सत्तर, भले ही ये अस्थायी होगा लेकिन मैक्सिमम सीट है। कार्यालय परिचारिका अभी तो बताया गया है पांच सीट ही है जो कि टेंथ स्तर का होगा। आपको बता दिए ट्वेल्थ का होगा, ये भी ट्वेल्थ, लेकिन ये आपका टेंथ स्तर का हो जाएगा, इसमें भी मैक्सिमम फॉर्म गिरने वाला है। तो ये आप जो भी आपको पसंद आएगा वो आप भर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। और अब आप लोग के दिमाग में दोस्तों आ रहा होगा कि अगर हम लोग को बेस्ट पोस्ट को प्राप्त करना है तो इसके लिए पढ़ना तो पड़ेगा, क्योंकि सबसे पहले एग्जाम होगा। तो कैसे पढ़ेंगे, कहां से पढ़ेंगे, उसका भी उपाय आपको हम बताने वाले हैं। आपके स्क्रीन पे देखिए, नजर रखिएगा, यहाँ पे आपको शिक्षा पथ के तरफ से आपको नजर आ रहा होगा, यहाँ पे शिक्षा पथ का ये एप्लीकेशन है। इस एप्लीकेशन का लिंक हम डिस्क्रिप्शन, कमेंट बॉक्स दोनों जगह दे दिए हैं। इस एप्लीकेशन को आपको Download कर लेना है। सबसे पहले Download करने का, Download करने के बाद लॉगिन करना है, नंबर से आपका पासवर्ड लगा करके ईमेल आईडी से लॉगिन करेगा तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुलने वाला है, इस तरह का, ठीक है, आएगा। यहाँ पे आपको Course बैच दिखेगा और यहाँ पे आपके लिए Course ला दिया गया है जिसको आप प्रिपेयर कर सकते हैं, जहां से आप प्रिपरेशन शुरू कर सकते हैं। Course बैच में अगर हम जाते हैं तो साफ आपको यहाँ पे नजर आता है कि Bihar panchayati raj का टारगेट बैच चार सौ उनचास रुपया में चल रहा है। यानी कि आपको लग रहा है कि हम पढ़ नहीं रहे हैं तो आएगा तो पढ़ेंगे। मैक्सिमम छात्र यहाँ पे जाकर के पढ़ रहे हैं, क्लास ले रहे हैं, वीडियो क्लास का फायदा उठा रहे हैं, एप्लीकेशन पे वीडियो के माध्यम से पढ़ाया जा रहा है, Syllabus को पूरा कराया जा रहा है, क्वेश्चन, क्विज, प्रैक्टिस सेट सब चीज करवाया जा रहा है। आप वहां पे जाकर के अभी से भी कर सकते हैं। चार रुपए का ये Course है, जितना भी video वहां पे है सब अपलोडेड है, लाइव क्लास भी चलता है और जो क्लास आपसे छूट जाता है वो क्लास आप रिकॉर्डेड रखा रहता है, उसको आप देख सकते हैं। तो शिक्षा पथ के तरफ से एप्लीकेशन पे ये बैच जो चला चलाया जा रहा है, आप लोग इसका फायदा कैसे उठा सकते हैं, तो लिंक हम कमेंट बॉक्स डिस्क्रिप्शन में दे चुके हैं एप्लीकेशन का। एप्लीकेशन Download करके लॉगिन करके आप जाइए और बैच को परचेज करिए। इस बैच में मिलेगा क्या क्या, ये भी सवाल होगा, तो आइए देखते हैं। आपके स्क्रीन पे नजर रखिएगा, यहाँ पे देखिए खुल गया है बैच और यहाँ पे आपको रेगुलर क्लास मिलता है, चार घंटा डेली क्लास होता है, यहाँ पे टेस्ट पर वीक होता है, टॉपर वगैरह का अवार्ड वगैरह भी दिया जाता है और रिकॉर्डेड क्लास भी रहता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी डिस्कस किया जाता है, प्रैक्टिस सेट और क्विज भी कराया जाता है, हिंदी इंग्लिश दोनों माध्यम में रहता है, ठीक है। ये क्लास आप कर सकते हैं कितना में, चार सौ उनचास रुपए में। कंटेंट क्या क्या होगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि कंटेंट कुछ इस प्रकार से आपको PDF के माध्यम से दिया जाता है फ्री में। देखिए PDF का भी अलग पैसा लगता है, लेकिन यहाँ पे अगर आप बैच लेते हैं तो PDF आपको फ्री दिया जाता है, जिसका आप फायदा उठा सकते हैं, इसको पढ़ सकते हैं और इसी के माध्यम से video में भी पढ़ाया जाता है, जो कि आपका हेल्पफुल होता है, ठीक है। तो ये चीज आप समझे तो क्लास में आप लोग को मजा आएगा, मोबाइल में लैपटॉप में आप पढ़ सकते हैं अपने से। Bihar panchayati raj का अलग अलग पोस्ट के लिए जो Syllabus है वो Syllabus आपको इसमें करवाया जा रहा है। ढंग से अगर कर लेते हैं तो कहीं भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, अच्छे से पढ़ेंगे तो आगे बढ़ेंगे और आपको समझ में आएगा औरों से ज्यादा कि क्या Syllabus में पूछा गया और कैसे हम इसको पूरा कर सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं हुआ। तो ये आपको एप्लीकेशन का लिंक हमने दिया, जाकर के आप यहां से देखिए बाय now है ना लिखा हुआ है यहाँ पे, बाय now यहाँ पे क्लिक करिएगा तो आप यहाँ पे payment करके एडमिशन ले पाएंगे, लॉगिन कर पाएंगे और पूरा बैच आप देख सकते हैं क्या क्या video वहां पे है और अच्छे ढंग से पढ़ाई कर सकते हैं जितने भी लड़के लड़कियां, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ चुका होगा। तो आराम से जाकर के लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया, एप्लीकेशन को Download करके बैच को परचेज करिए। आइए हम लोग अब आगे बढ़ते हैं। तो आगे हम लोग क्या देख रहे थे, यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा आप लोग। आगे है आप लोग का कि पोस्ट जो होगा आपका इसमें, ठीक है, तैयारी तो करेंगे ठीक है, लेकिन जो पोस्ट आप भरने वाले हैं वो टेंथ ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन का सबका पोस्ट आपके सामने रखा जाएगा। टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन सबका, जिसमें भी आपका मन है भरने का, जो भी भरने का भरने का मन है वो आप भर सकते हैं। ट्वेल्थ पर भरिए, ग्रेजुएशन पर भरिए, टेंथ पर भरिए, एक से ज्यादा भी वैकेंसी को आप अप्लाई कर सकते हैं, ये भी याद रखिएगा। चलिए फॉर्म फी के बारे में बात करते हैं। फॉर्म फी क्या होगा, तो जनरल ईडब्ल्यूएस बीसी ईबीसी के मेल कैटेगरी के लिए पांच सौ चालीस रुपया लग रहा है फॉर्म भरने में, पांच सौ चालीस रुपया, कितना, पांच सौ चालीस रुपया लगेगा फॉर्म को भरने में। और एससी एसटी और ऑल फीमेल, मतलब जितने भी कैटेगरी के फीमेल है उसको मात्र एक सौ पैंतीस रुपया लग रहा है इस फॉर्म को भरने में, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। और ये जो वैकेंसी है दोस्तों ये कब आने वाला है, तो आपका लगभग देखिए लास्ट अक्टूबर तक इसका नोटिस आने को है। एक नोटिस बोला गया है कि लास्ट अक्टूबर में दिया जाएगा, जो कि नोटिफिकेशन होगा कि वैकेंसी का अप्लाई डेट कब से शुरू होने वाला है। अप्लाई डेट जैसे ही शुरू होता है वैसे ही आपको हम सबसे पहले video देंगे कि panchayati raj का अलग अलग पोस्ट के लिए बहाली आ चुका है, आप अप्लाई करिए। तो अप्लाई करने के लिए सबसे पहले सब्सक्राइब लाइक शेयर तो करना पड़ेगा। इतना कर देते हैं तो वह आपको जल्दी से पता चल जाएगा कि कब ये वैकेंसी आया और किस लेवल पर आया, कैसे कैसे आया, क्या क्या डिटेल है, कैसे भरेंगे, क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, कब अप्लाई हो रहा है, कितना से कितना समय तक, ये सब चीज आपको हम बता देंगे।
और आपको बता दें कि 2025 में इसका पूरा प्रक्रिया को मतलब खत्म करने का भी प्लान है, यानी कि ज्वाइनिंग देने का। 2025 तक इसको ज्वाइनिंग भी दे देना है, क्योंकि सरकार बनने वाला है 2025 में, ठीक है। मुख्यमंत्री लोग का चुनाव होने वाला है, कौन सा बनेगा, कैसे होगा, तो ये बहुत बड़ा चुनाव होगा। इसके कारण सरकार पे प्रेशर है कि जल्दी से ज्यादा से ज्यादा वैकेंसी दो ताकि युवा खुश हो पाए और वोट हम ही को दे पाए। जो सरकार उसको नौकरी देगा, वोट भी आप लोग उसी को देंगे। तो ये अक्टूबर में देखिए नोटिफिकेशन आना है इसका, bihar panchayati raj का, कि क्या देता है उसमें और क्या बताता है उस नोटिफिकेशन में, कब तक इसका वैकेंसी आएगा। और बहुत ही जल्द, आप ऐसा सोच रहे हैं कि वैकेंसी में लेट होगा तो बिल्कुल गलती कर रहे हैं, इसलिए क्योंकि बिहार है, कभी भी नोटिस दे सकता है कि वैकेंसी आ गया, ठीक है। तो इसलिए हम बार बार वीडियो दे करके आप लोग को सतर्क और तैयार कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा। चलिए ये तो बता दिए, एज काउंट वगैरह ध्यान रखिएगा। Syllabus क्या रहेगा ये देखिए, Syllabus इसका रहेगा टोटल क्वेश्चन डेढ़ सौ पूछा जाएगा। अगर हम पंचायत सचिव के Syllabus को देखेंगे, जो बीएसएससी टेन प्लस टू का परीक्षा हुआ था उसका Syllabus जो था वो यही था, तो लगभग यही Syllabus आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। टोटल क्वेश्चन आपको डेढ़ सौ मिलेगा, एक क्वेश्चन चार नंबर का होने वाला, और वो भी वो भी पीटी का, जिसमें एक एग्जाम होगा उसका तो Syllabus यही होगा, लेकिन जिसमें मेंस लिया जाएगा उसका भी Syllabus होगा, लेकिन दो, दो बार उसमें मेंस भी लिया जाएगा सेम Syllabus पर। टोटल टाइम आपको दो घंटा पंद्रह मिनट का मिलेगा, दो घंटा पंद्रह मिनट, एक सौ पैंतीस मिनट का समय आपको मिलने वाला है। निगेटिव मार्किंग भी देखा जाएगा वन बाय फोर का, और जीके से पचास क्वेश्चन, जीके यानी कि जीके, जीएस और करंट अफेयर से पचास क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो कि बहुत अच्छा होगा। रीजनिंग से 50 क्वेश्चन, ये दोनों को अगर आप कवर कर लेते हैं जीके, जीएस और रीजनिंग, तो आप आराम से हम कह सकते हैं कि रिजल्ट आप दे सकते हैं, क्योंकि 100 नंबर तो यही पूरा कर दिया, और 100 में से आप 80 85 भी ले आते हैं तो बाकी 25 25 50 में तो आप 20 या 30 ले ही आइएगा, आसान यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। तो मेन यही है जीके और रीजनिंग, ठीक है, 50 क्वेश्चन, और रीजनिंग तो सबसे ईजी है। मैथ आपका 25 क्वेश्चन, साइंस से 25 क्वेश्चन रहेगा, तो जीके जीएस को मिलाकर के आप देखेंगे यहाँ पे 75 क्वेश्चन पूछा जाएगा, और जीके यहाँ पे general knowledge, history, geography, polity, economics और विविध करंट अफेयर्स को मिलाकर के 50 क्वेश्चन पूछा जाएगा, और साथ में साइंस, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी को मिलाकर के 25 में यानी 75, और मैथ रीजनिंग को मिलाकर के 75 क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो कि दोनों को मिलाकर के 150 क्वेश्चन होता है, निगेटिव मार्किंग वन बाई फोर का। तो ये Syllabus आप लोग को ध्यान में रखना है, इसी Syllabus पर पढ़ाई भी हो रहा है, तो आप लोग को ये चीज समझ में आ चुका है कि bihar panchayati raj को अगर हम लोग को निकालना है तो कुछ इस प्रकार से प्रिपरेशन करना पड़ेगा, और अपनी तैयारी को मजबूत करने के लिए इन सभी चीजों पे ध्यान तो देना ही पड़ेगा, तब जाकर के लगेगा सरकारी नौकरी और आप हो पाएंगे एक ब्रांडेड मैन, ठीक है। आप panchayati raj में नौकरी करेंगे, अच्छा खासा Salary उठाएंगे, उसके बाद बहुत अच्छा आपका जीवन हो जाएगा, ठीक है। अगर आपका अस्थायी नौकरी भी इसमें लग जाता है तो भी बेस्ट है, कोई दिक्कत नहीं है, आप खुशी रहिएगा, बहुत ज्यादा उदास नहीं रहिएगा, ठीक है। लेकिन ये लगता है तो ज्यादा अच्छा होगा, अस्थायी लगता है तो इसका बात ही अलग है, लेकिन अस्थायी भी खराब नहीं है, उससे तो है कम लेकिन खराब नहीं है, उससे तो बेटर है, कुछ कुछ नहीं से तो बेटर है कि कुछ मिल जाता है, ये चीज हम बोलना चाह रहे हैं। चलिए उम्मीद करते हैं आप समझ पाए होंगे, कोई दिक्कत अभी तक नहीं हुआ होगा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट video में। तो इस video को क्या करना है, शेयर जरूर करिएगा, लाइक जरूर करिएगा और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट video में, तो तब तक अपना ख्याल रखिए, तैयारी बेस्ट करते रहिए। Thank you, जय हिंद।